अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री इस समय सिंगापूर की यात्रा के लिए शोर सराबा कर रहे है असोबनी ये बिवहार है मैं इसकी निंदा भी करता हूँ और मुझे हसी भी आ रही है वो मेर नहीं है लेकिन वो सिंगापूर में होने वाली मेरों की मीटिंग में जाना चाहते है मुख्यमंत्री है पर एक भी विभाग नहीं है बिना किसी विभाग या मंत्रा लेके वो देश में सिर्फ जूट परोसने का काम कर रहे है तो मैं पूछना चाहता हूँ अरविंद केज रिवाल जी आप मेरों की मीटिंग में क्या बताना चाहते हैं क्या आप ये बताना चाहते हैं कि आपके दरवाजे पे तीन-तीन मेर 15-15 दिन बैठे रहे और आप उनको फंड देने की बात तो दूर अपने घर से निकल करके चार कदम मिल भी नहीं सकते थे अरविंद केज रिवाल जी मुख्य मंत्री के रूप में डिली में हर मोर्चे पर फेल सिद्ध हुए हैं नाकाम सिद्ध हुए हैं और सही मायने में देखेंगे तो इतिहास के सबसे निकम्मे मुख्य मंत्री के रूप में जाने जाएंगे अरविंद केज रिवाल जी क्योंकि ये पहला मौका है जब एक विभाग हीन और मंत्राले हीन मुख्य मंत्री सिर्फ अपने जूट परोस रहे हैं पुरे देश दुनिया में और दिल्ली का फजियत कराने का रिकॉर्ड बनाते जा रहे हैं अच्छा होता अरविंद केज रिवाल जी कि आप सिंगापुर की यात्रा के लिए इस तरह सा रोना पटन करने की बजाए दिल्ली की जुकी बस्तियों में जाते जहां में 30-30 रात दिन रह करके उनकी समस्या आपको बताया वो पानी के लिए परसाने वो छोटी-छोटी सुविधाओं के लिए परसाने सोचाले के लिए परसाने अगर आप उनके पास जा करके पूछते दिल्ली के लोगों में कि कहां-कहां जल जमा हो रहा है तब शाय दिल्ली के लोग आपको धरन्यवाद देते व पर समस्या दा समादान समस्या जी में लव मैरिज वशी करन केता कराया लॉटरी नमबर होवे या लोटू मैक्स छे सु उननचार मेरे और मेरे पत्दी के बीच में बहुत अनमन रहती थी जिसके वज़ब से मैं बहुत साइ नंत्रिकूषे मपने को चैवह को ऑगत चेखा है फिर बाद में मुराद जी आज देखो मैं अपने वबाहिक चेवनदे बहुत हुशा उने कॉल करो अठानवे चार सो स्तारा अठारा सासो च्यासी, स्तानवे सासो स्तानवे चोवे जीरो पचतर